गुजरात पुलिस और एटीएस को बड़ी सफलता मिली है। दोनों की एक संयुक्त टीम ने आतंकी संगठन ISIS का Bhandafod किया है। एटीएस ने पोरबंदर से चार लोगों को गिरफ्तार किया है। इसमें एक महिला भी शामिल है। पुलिस अधिकारियों को इस बात के पुख्ता सबूत मिले हैं कि चारों आरोपियों का लिंक आतंकी संगठन ISIS से है। पुलिस एक अन्य की तलाश में पूरे राज्य में लगातार छापेमारी कर रही है। अधिकारियों ने बताया, गिरफ्तार किए गए चारों संदिग्धों पर कई दिनों से नजर रखी जा रही थी। ये चारों विदेश भागने की फिराक में थे। हालांकि इससे पहले ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस अब चारों से पूछताछ कर रही है। माना जा रहा है कि एटीएस अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े खुलासे कर सकती है। Gujrat ATS ने बताया कि गिरफ्तार किए गए चारों लोग ISIS के सक्रिय सदस्य हैं और बीते एक साल से एक दूसरे के संपर्क में थे। पुलिस के मुताबिक चारों के पास से प्रतिबंधित चीजों को भी बरामद किया गया है। उन्होंने बताया कि इन चारों को सीमा पार से लगातार कमांड मिल रही थी। सीमा पार बैठे अपने आका के इशारे पर ये सभी काम कर रहे थे। पुलिस के मुताबिक एक अन्य की गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी की जा रही है।